नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 5 जून 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी बुधदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज बुधवार है, ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष की आज चतुर्दशी तिथि है, जो सायंकाल सात बजकर के चौवन मिनट तक है और इसके पश्चात अमावस्या है। कृत्तिका नक्षत्र रात्रि नौ बजकर के सोलह मिनट तक और इसके पश्चात रोहिणी नक्षत्र है। सुकर्मा योग विष्टिकरण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज वृषभ राशि में रहेंगे और राहुकाल दोपहर बारह बजे से दोपहर एक बजकर के तीस मिनट तक का होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य राहुकाल में प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज पूरे दिन और रात्रि सर्वार्थ सिद्धि योग है। आप जानते हैं इस योग का महत्व। कोई भी कार्य सर्वार्थ सिद्धि योग में प्रारंभ किया जाए, वो कार्य शीघ्र ही सिद्धि प्रदायक होता है। आज का दिव्य महाप्रयोग बेहद दिव्य है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, साथ ही साथ 10 जून दिन सोमवार के मुहूर्त की भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। मंगल मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं चंद्रमा, गुरु, बुध, शुक्र और सूर्य, ये पांच ग्रह पंचग्रही योग का निर्माण वृषभ राशि में है। केतु कन्या में, शनिदेव कुंभ में, राहु मीन में। प्रिय दर्शकों, गोचर कुंडली में चंद्रमा का संचरण आज सूर्य के नक्षत्र में है। बुधवार का दिन और सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण। कौन सी राशियां हैं जिनके लिए आज का यह दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है? कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए?
मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए किस ग्रह के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं आप, कौन सा वो स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं, सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 10 जून दिन सोमवार, नामकरण, अन्नप्राशन, व्यापार आरंभ का मुहूर्त मिल रहा है। अगर कोई नया व्यापार आरंभ करने की सोच रहे हैं तो उस दिन मुहूर्त मिल रहा है। आभूषण निर्माण, वृक्षारोपण, नृत्य गीत वाद्य कला आरंभ करने का मुहूर्त, आवेदन पत्र लिखना है ऑनलाइन या ऑफलाइन तो उसका मुहूर्त, वाहन क्रय करना है। प्रिय दर्शकों, ये सभी कार्य सायंकाल चार बजकर के अड़तालीस मिनट से सायंकाल सात बजकर के पांच मिनट के बीच वृषभ लग्न में संपन्न किए जा सकते हैं। दिव्य महाप्रयोग की ओर लेकर के आपको चलूं उससे पूर्व बता दूं, यदि आपकी दिलचस्पी ज्योतिष में है, ज्योतिष को सीखना चाहते हैं, ज्योतिष की गहराइयों में उतरना चाहते हैं, यूं समझ लीजिए कि ज्योतिष बनना, ज्योतिष को समझना आपके लिए बेहद आसान हो सकता है और उसमें आपके लिए सहयोगी होगा ये प्लेलिस्ट ओनली एस्ट्रोलॉजी। आप इस प्लेलिस्ट के सभी नए पुराने वीडियोज एक एक करके देखिए और विश्वास मानिए ज्योतिष आपको इतना सहज और सरल लगने लगेगा जितना कि आपने सोचा भी ना हो। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। प्रिय दर्शकों, दिव्य महाप्रयोग में आज आपको एक मंत्र बताने वाला हूं, एक ऐसा मंत्र जिसको जपने से आपको क्या-क्या लाभ होने वाला है पहले वो जान लीजिए। इसमें सबसे बड़ा लाभ है कि तंत्र क्षेत्र के जानकार कहते हैं कि इस मंत्र को अगर नियमित जपा जाए तो जन्म कुंडली चाहे कितनी भी कमजोर क्यों न हो, ये जिनकी कुंडलियां बली हैं वो तो करें ही करें, जिनकी कुंडलियां कमजोर हो, कई बार देखने में आता है कि केंद्र के भाव खाली है तो ये कुंडली कमजोर हुई, लग्नेश जिनकी कुंडली के त्रिक भाव 6 8 12 में बैठे हैं तो फिर ये कुंडली कमजोर बनी, संघर्ष जातक के जीवन में बढ़ जाता है। वहीं दसम भाव का स्वामी जाकर के 12वें भाव में बैठ जाए, अष्टम में बैठ जाए तो जीवन में बहुत संघर्ष होता है, कुंडली कमजोर बनी, लग्न पाप मध्यत्व में है, लग्नेश के पास अंश बल कम है, लग्न पर पापग्रह की दृष्टि है, यानी हर वो पॉइंट जिससे आपकी जन्म कुंडली कमजोर हो रही है, आपको ये मंत्र निरंतर जपना है। और साथ ही साथ केवल इस मंत्र को जपने से आपकी कुंडली ही नहीं वरन आपकी जो भी कामना हो उसकी भी पूर्ति हो जाती है। यानी एक तरह से देखा जाए तो इस मंत्र को यदि निरंतर जपा जाए तो आपकी कामना की पूर्ति होगी और कामना की पूर्ति के साथ-साथ आपकी जन्म कुंडली भी मजबूत हो जाएगी। प्रिय दर्शकों, मैं मंत्र आपको दोहरा देता हूं और इस मंत्र को कैसे जपना है, क्या करना है, मैं सब आपको बता देता हूं। मंत्र है ओम ह्रीम श्रीम मानस सिद्धेश्वरी ह्रीम नमः। ओम ह्रीम श्रीम मानस सिद्धेश्वरी ह्रीम नमः। बस इतना ही मंत्र है। प्रिय दर्शकों, इस मंत्र को आप रुद्राक्ष की माला, जो नित्य आप माला का प्रयोग करते हैं जप में, उस माला का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस मंत्र को जपने का तरीका क्या है वो भी जरा ध्यान से सुनिएगा। आपको करना यह है कि या तो भोजपत्र पर या कागज पर अपनी जन्म कुंडली का आपको निर्माण कर लेना है। अगर भोजपत्र है आपके पास तो वो सर्वश्रेष्ठ होगा, एक बार बन जाता है, वो खराब तो होता नहीं। भोजपत्र पर लाल चंदन की रूपी स्याही से या अष्टगंध की स्याही से अपनी जन्म कुंडली का निर्माण कर लीजिए। सभी ग्रहों को लग्न से लेकर के सभी ग्रहों को उसी तरह से बिठा दीजिए और इसके पश्चात अपने सामने किसी पात्र में, जैसे तांबे का प्लेट हो तो उसमें रख करके, या किसी भी प्लेट में उस अपनी जन्म कुंडली को रख करके और इसी मंत्र का नित्य 108 बार जप करिए। जैसा मैंने कहा कि तंत्र के क्षेत्र में इसे जन्म कुंडली मजबूत कराने वाला और जातक की कामना की पूर्ति कराने वाला, किसी भी तरह की आपकी कामना हो, मंत्र को आप ध्यान से अगर सुनेंगे तो मानस सिद्धेश्वरी शब्द आ रहा है, यानी मन में जो इच्छा हो वो सिद्ध हो जाए। तो ये जन्म कुंडली को भी बल देता है और आपके मन की कामना को की भी पूर्ति करता है। प्रिय दर्शकों, आपको याद होगा दीपावली की रात्रि में एक प्रयोग करने की सलाह मैं आपको देता हूं। और अब इस अब एक सवाल उठता है, बहुत सारे लोग होंगे जिनके मन में ये प्रश्न उत्पन्न होगा कि हम इस प्रयोग को करें कब। और कमाल देखिए कि इस प्रयोग को करने का दिन है आपका जन्मदिन, अर्थात जिस दिन आपका जन्म हो। ऐसा नहीं कि जन्म की तारीख वाला जो जन्मदिन होता है, जैसे मान लीजिए सप्ताह के 7 दिन में ही आपका किसी दिन जन्म हुआ होगा, तो मान लीजिए आपका दिन जन्म का दिन सोमवार है तो आपको ये प्रयोग सोमवार से प्रारंभ करना है। मान लीजिए आपके जन्म का दिन जो है मंगलवार है, बुधवार है, गुरुवार है, तो आपको उसी दिन से ये प्रयोग प्रारंभ करना है। अब एक और सवाल है कि हम इसे कृष्ण पक्ष में करें या शुक्ल पक्ष में। तो अगर आपका जन्म कृष्ण पक्ष में हुआ है तो कृष्ण पक्ष के अपने दिन से, और अगर आपका जन्म शुक्ल पक्ष में हुआ है तो शुक्ल पक्ष के अपने दिन से। यानी अगर आपका जन्म कृष्ण पक्ष की के रविवार को हुआ है तो कृष्ण पक्ष के रविवार से, और अगर आपका जन्म शुक्ल पक्ष के गुरुवार से हुआ है तो शुक्ल पक्ष के गुरुवार से। इस मंत्र को जपना प्रारंभ करिए।
अब सवाल उठता है कि जो यंत्र हमने बनाया है, यानी जन्म कुंडली का जो निर्माण हमने किया, अच्छा जन्म कुंडली को बनाने के पश्चात आप अपना नाम ऊपर लिखिएगा। याद रखिएगा, अपना नाम ऊपर लिख दीजिएगा। चक्र आपने बना लिया, चक्र के ऊपर अपना नाम लिख दीजिएगा और बाकी सारे ग्रहों को बीच के अंदर जहां जन्म कुंडली, आप मेरा जन्म कुंडली अध्ययन का कार्यक्रम देखते होंगे तो बोर्ड पर जहां मैं जन्म कुंडली अध्ययन लिखता हूं वहीं पर अपना नाम लिख दीजिएगा। बाकी चक्र सारे बना करके रख करके। अच्छा, एक कमाल है कि इसमें आपको पूजन करना है, उसका यूं समझ लेना है कि आपकी जो जन्म कुंडली है, जो जन्मांक चक्र है, उसे यंत्र मान करके उसकी पूजा करनी है। और पूजन कैसे करना है तो गंध अक्षत पुष्प धूप दीप नैवेद्य, तो ये आप कर सकते हैं। और अब मान लिया जाए कि क्या रोज आपको करना है, नहीं, पहले दिन, पहले दिन इतना करना है, बाकी दिन गंध अक्षत लगा करके चढ़ा देना है और मंत्र जप करना है। मंत्र जप करना ही विशेष है, ये आपको करते रहना है। अब एक और प्रश्न आपके मन में उत्पन्न होगा, कब तक करना है? देखिए, वैसे तो मैं हमेशा कहा करता हूं जपात सिद्धि, जब से सिद्धि उत्पन्न होती है, जब से सिद्धि मिलती है। और बात यदि आपके जन्म कुंडली को सिद्ध करने की है, आपके जन्म कुंडली को बलवान करने की है, तो क्या आपकी जन्म कुंडली एक बार बलवान हो जाए तो काम चलेगा? हमेशा करते रहना होगा। मैं जो ये अद्भुत प्रयोग आपको बता रहा हूं, इसमें बस इतना ध्यान रखिए कि करते रहिए। कम से कम किसी भी मंत्र को सिद्ध करने के लिए, जपने के लिए मैं एक लाइन बताया करता हूं आपको कि दस हजार, ध्यान से सुनिए, दस हजार जब आपके मंत्र की संख्या पहुंच जाती है तब उसका कुछ लहर मिलना शुरू होता है, प्रभाव मिलना शुरू होता है। अब अगर आप एक सौ आठ बार जप करेंगे, यानी एक माला जप करते हैं, तो दस दिन जपेंगे तो एक हजार होगा, दस दिन जपेंगे तो एक हजार हुआ। अब इसी हिसाब से देख लीजिए, मैंने कहा जब दस हजार की संख्या प्राप्त होती है हमें मंत्र की, तब उसका पहला लहर मिलता है। तो कम से कम दस हजार तक जाइए, आपको उसका प्रभाव मिलना शुरू होगा। और जब प्रभाव मिलना शुरू होगा उसके बाद कुछ और दिनों तक करिए, मैं तो कहूंगा लगातार करते रहिए। आपकी जन्म कुंडली का बलवान होना तो तय है, चमत्कार आपकी आंखों के सामने हो जाएगा। आप एक बार इसे आजमा करके देख लीजिए। ये बस करना है। एक और बात, इस प्रयोग में एक दो चीजें और भी अगर आप कर लें तो और आपको फायदा मिलेगा। इस प्रयोग के दौरान अगर यंत्र के ऊपर, क्योंकि इसमें एक प्रयोग विधि और भी है, ये दो विधि है इसमें। पहली विधि तो यह है कि अपनी जन्म कुंडली को बना करके और उसकी पू-, आपको पूजा करनी है। एक विधि इसमें कुछ जगहों पर और बन-, बताई गई है जो कि लाभप्रद सिद्ध होती है और इसमें कोई आश्चर्य नहीं। अगर आप अपने इष्ट देवता की मूर्ति, जैसे आप शिव जी आपके इष्ट हैं, भगवान कृष्ण आपके इष्ट हैं, दुर्गा जी आपके इष्ट हैं, तो उनकी मूर्ति इसी आपके जन्मांक चक्र के ऊपर रख दीजिए।
और कुंडली के साथ साथ देवता की पूजा, यानी देवता की पूजा के साथ साथ कुंडली की भी पूजा, आपको यानी जन्मांक चक्र की पूजा करनी है। और सुनिए, इस प्रयोग में यदि लाल कनेर का पुष्प आपको प्राप्त हो और वो आप श्रद्धा से अर्पित करें तो आपको और ज्यादा लाभ होगा। तुरंत आपकी जो भी कामना हो, केवल कुंडली नहीं वरन आपकी कामना की भी पूर्ति होगी। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज दूसरे भाव में संचरण कर रहे हैं और ये चंद्रमा आज सूर्य के नक्षत्र में है, बुध के प्रभाव में है आप। तो सबसे पहले तो बता दूं, स्नान से पूर्व कोई भी सुगंधित तेल आपको बाएं हाथ में ले लेना है और बाएं हाथ में लेकर के मध्यमा उंगली से इस तेल को नीचे से ऊपर तक लगाना है और इसके पश्चात यानी नाभि से लेकर के हृदय मस्तक तक लगाना है, इसके पश्चात स्नान कर लेना है और प्लानिंग के साथ ही काम करेगा। हरा मूंग अगर पक्षियों को दे दें तो वो भी आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। बाकी लाभ की स्थिति बनी रहेगी, इसमें तो कहीं कोई संशय नहीं है। जो भी काम करिए पहले शांति से विचार कर लीजिए, तब कोई काम करिए। कोई अच्छी खबर आपको मिलने वाली है। वहीं एक बात और आपको ध्यान में रखना है कि जहां भी रहिए साथ काम करने वालों की सलाह को भी सुनिए और किसी के लिए मन में अगर कोई क्रोध है तो उसे अपने अंदर दबा करके रखना ही आपके पक्ष में होगा। अगर मन के भीतर दबाते नहीं तो आपको परेशानी ही इससे होने वाली है। बाकी कोई महत्वपूर्ण कार्य आप, आज आपका जो कि बहुत दिनों से नहीं बन पा रहा था वो बनेगा, इसमें कहीं कोई संशय नहीं। बाकी परिवार के सदस्यों के साथ अगर आप हैं तो अच्छा समय बीतने वाला है। धन संबंधी मामलों में कोई चिंता है वो चिंता दूर होगी। तो नौकरी व्यापार हर मामले में संभल करके चलना है। प्रेम संबंध में भी मतभेद की स्थिति है तो यहाँ भी सावधानी बरतनी है। विद्यार्थी वर्ग अगर आप कोई इंटरव्यू इत्यादि देने, देने जा रहे हैं तो इतना ध्यान रखिए कि बहुत सावधानी के साथ, किसी परीक्षा का फॉर्म इत्यादि भर रहे हैं तो बहुत सावधानी के साथ, अगर कोई प्रतियोगी परीक्षा दे रहे हैं तो वहां भी बहुत सावधानी के साथ, जल्दबाजी और हड़बड़ी में आपसे गलती होगी। लकी अंक दो और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश इत्यादि करना चाहते हैं कर सकते हैं। वृषभ के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर है। ये चंद्रमा आज सूर्य के नक्षत्र में और आप स्वयं चंद्रमा के प्रभाव में एक पान के पत्ते पर थोड़ा सा पका हुआ चावल लेकर के उस पर दो बूंद घी का डाल करके घर की छत पर रखाइए। अब मान लिया जाए जिनके पास पान का पत्ता ना हो वो क्या करें, तो वो किसी भी पत्ते पर लेकर के पका हुआ चावल उस पर दो बूंद घी का डाल करके घर की छत पर रख दीजिए। दिन की शुरुआत से लेकर के दिन के अंत तक सब कुछ सामान्य सामान्य हो जाएगा। जो भी परेशानी भी आएगी वो आसानी से निपट जाएगी और आपके जितने भी रोजमर्रा के काम है वो भी पूरे होंगे और आसपास के लोगों से सपोर्ट भी आपको मिलेगा। बाकी धन लाभ के दृष्टिकोण से दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। योजनाएं आपकी सफल होते दिखाई पड़ रही हैं और कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं आप। किसी से मुलाकात करनी है, अचल संपत्ति से संबंधित कार्यों को करने के लिए भी आज के दिन को बहुत अच्छा कहा जाएगा।
एक और बात ध्यान रखना है कि आज बहस विवाद से जितना हो सके दूरी बनाकर रखिएगा। ये बात घर में लागू करिएगा। जीवन साथी से अनबन बहस विवाद की स्थिति है। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। स्वास्थ्य के मामले में माता के स्वास्थ्य का आज आपको ख्याल रखना होगा। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है और निवेश आप करें। मिथुन के जातकों के लिए गोचर कुंडली में चंद्रमा का राशि से आपके बारहवें में सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण शनिदेव के प्रभाव में है। सरसों तेल की कुछ बूंदें रोटी के ऊपर डाल करके कुत्ते को दे दीजिएगा और कोशिश लगातार करते रहनी है, तब जाकर के आपको सफलता मिलेगी। नौकरी बाकी करियर को लेकर के कुछ अच्छे मौके मिलेंगे। व्यर्थ के व्यय से आपको बचना होगा। सोचे हुए कार्यों को पूरा होने में बाधाएं आएंगी, छोटी मोटी रुकावटें आज आपके राह में आने वाली है। जीवन साथी की सलाह आपके काम आएगी। अचानक धन हानि की भी स्थिति उत्पन्न होगी, सो जरा सचेत होकर के अनजान लोगों से भी आज जरा सावधान रहिएगा और अति उतावलेपन में आकर के कोई काम करेंगे तो नुकसान तय है। तो वहीं प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से देखें तो प्रेम संबंध ठीक है। विद्यार्थियों की बात करूं तो आज सफलता तो मिलेगी पर मन पढ़ाई में आज कम लगेगा। और स्वास्थ्य के मामले में अगर बहुत अधिक मसालेदार भोजन इत्यादि की आपको लत है तो सचेत रहिए, स्वास्थ्य में परेशानी बढ़ेगी। इस लकी अंक पांच और लकी कलर आपके लिए स्काई ब्लू है। निवेश ना करें। कर्क के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज लाभ में होना। ये चंद्रमा आज सूर्य के नक्षत्र में और आप स्वतः सूर्य के प्रभाव में हैं। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, लाल चंदन का टीका अपने माथे पर लगाइए, गुड़ प्रातःकाल पूजन इत्यादि करने के पश्चात गुड़ का टुकड़ा मुंह में डाल करके पानी पी लीजिए और उसके पश्चात अपने काम में लग जाइए। किस रिश्तेदार से मिलने जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। समाज में जान पहचान बनने वाली है। कार्यक्षेत्र में भी दिन अच्छा है, कोई अच्छी खबर मिलने वाली है और कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। कुल मिलाकर के दिन आपके अनुरूप है, आप जैसा चाहते हैं वैसा होगा। खर्च पर नियंत्रण रखिएगा, बहुत क्रोध इत्यादि नहीं करना और अपनी जिम्मेदारियों से भागना भी नहीं है। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा कि कुछ महत्वपूर्ण लोगों से मुलाकात होगी। आज का दिन आपके लिए सफलता प्रदायक है। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से लाभ में संचरण करना हर तरह से आपको परेशानियों से मुक्ति दिलाने वाला है। वाहन चलाते समय सावधानी बरतिएगा, दूसरों के लफड़े में, लड़ाई झगड़े पचड़े में अपने आप को मत डालिएगा। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर होगा। प्रेमी की भावनाओं का सम्मान करिए और प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थियों को आसानी से सफलता मिलने वाली है। दिन बेहद खास है। बाकी और कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ रही। लकी अंक चार और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश अवश्य करिए। सिंह के जातकों की यदि हम बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज दसम में होना। ये चंद्रमा आज सूर्य के नक्षत्र में आप बुध के प्रभाव में है, बढ़िया है दिन और बुध के प्रभाव में है तो कोई दिक्कत नहीं। अगर थोड़ी बहुत परेशानी आए तो उसके लिए हरा मूंग प्रातःकाल पक्षियों को दे दीजिएगा। दिन ठीक है, सो सारे काम आपके बनेंगे। संकट नाशन गणेश स्तोत्र का पाठ या श्रवण भी आपके लिए लाभप्रद होगा। नौकरी में स्थानांतरण या प्रमोशन की बात चल रही थी और कोई भी ऐसी परेशानी उत्पन्न हो गई थी जिसके चलते आपका ये काम नहीं बन पा रहा था, तो इससे संबंधित सूचना जल्द आपको मिलने वाली है। पूरी तरह से एक्टिव रहने वाले हैं। जो भी बड़ा फैसला आपको करना है अवश्य करिए।
कोई जोखिम वाला काम करना है वो भी कर सकते हैं। कर्ज लेन देन से संबंधित कार्यों को करने के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। बाकी जहां तक हो सके आज शांति से अपने सारे काम कर डालिए, कोई भी काम छोड़िए मत। दिन अच्छा है, आनंद लेते हुए आगे बढ़िए। बस दूसरों से ज्यादा अपेक्षा नहीं करना है। कोई मीटिंग है, कोई मुलाकात इत्यादि करनी है तो कर सकते हैं। बाकी व्यापारियों को व्यापार में फायदा होगा। लेन देन से संबंधित कार्यों को अवश्य करिए और विवाद से बचने का प्रयत्न करते हुए सारा काम करिए। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर रहने वाला है। विद्यार्थियों के लिए खास है दिन और जितने भी मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थी हैं उनके लिए दिन अच्छा है। बाकी स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो पिता के स्वास्थ्य को लेकर के जरा सचेत रहिएगा। अगर उनको पहले से ब्लड प्रेशर की शिकायत है तो परेशानी उनकी बढ़ सकती है। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर हरा है। निवेश करिए। कन्या के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से नवम में संचरण। ये चंद्रमा आज सूर्य के नक्षत्र में देवगुरु के प्रभाव में है, बहुत बढ़िया है। प्रातःकाल भोजन के पश्चात आपको करना क्या है कि भोजन के समय नाश्ता इत्यादि जब आप करते हैं तो अनामिका उंगली से अपने थाली प्लेट के नीचे एक त्रिकोण बना करके उसी पर अपना भोजन रख करके भोजन करिएगा। और बाकी देखा जाए तो मेहनत से पीछे मत हटिएगा, दिन महत्वपूर्ण है, लगभग आपकी हर समस्या का समाधान भी आपको मिल जाएगा। दिनचर्या आपकी सहज और सरल ही रहने वाली है। किस्मत का साथ मिलेगा या यूं कहिए कि किस्मत के दरवाजे आज आपके लिए खुले हुए हैं। जो भी अवसर आपको मिलता है उसका लाभ आप भरपूर उठाइए। किसी से मदद चाहिए तो मदद मिलेगी। व्यापारियों का व्यापार में मन लगेगा। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो वो कर सकते हैं। लेन देन से संबंधित कार्यों को करने के लिए भी दिन ठीक है। व्यापार से संबंधित कोई महत्वपूर्ण फैसला लेना है तो ले लीजिए और बाकी मेहनत से पीछे मत हटिए, सकारात्मक रहने वाला है दिन। राजनीति के फील्ड के लोगों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है। खर्च पर अपने जरा नियंत्रण रखिएगा और किसी पुराने दुश्मन से भी आज पाला पड़ने वाला है, हालांकि कोई कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा, सुनिश्चित होकर के आगे बढ़िए। जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त होगा, दाम्पत्य जीवन में खुशहाली आएगी। और विद्यार्थियों की बात कर लें तो आज का दिन आपके लिए बेहद खास है। बस आलस्य से आपको बचना है, आलस्य से मुक्ति मिली तो सब कुछ ठीक है। बाकी स्वास्थ्य में मौसमी बीमारी आपको कहीं परेशान न करे तो इसका ख्याल रखिएगा। लकी अंक सात, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है और निवेश आप अवश्य करिए। तुला के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का राशि से आपके अष्टम में होना, ये चंद्रमा सूर्य के नक्षत्र में और आप स्वयं चंद्रमा के प्रभाव में है। पान के पत्ते पर थोड़ा सा पका चावल लेकर के दो बूंद घी का डाल करके घर के छत पर रखिएगा। सावधान रहिएगा, स्वास्थ्य में परेशानी है। जो कार्य पहले से रुके हुए थे वो आज भी यथावत रुके हुए लटके हुए ही दिखाई पड़ रहे हैं। और बाकी देखा जाए तो कहीं पैसा फंस सकता है, सो ऐसा कोई काम मत करिएगा जिसमें अधिक पैसे की लेन देन इत्यादि वाली बात हो। शांति से आज आपके दिन, आज के दिन को आपको बिताना है। दूसरों की बातों को गंभीरता से सुनने का प्रयत्न करिए। बाकी देखा जाए तो आज का दिन आपको मानसिक रूप से अशांत रखने वाला है। नौकरी के लिए प्रयत्नशील हैं तो भी आज कोई बात बनते दिखाई नहीं पड़ रही। कोई इंटरव्यू इत्यादि दे रहे हैं तो वहाँ कोई बहुत खुशखबरी तो नहीं ही है।
बाकी कफ जन्य रोग की संभावना है और कई दिनों से अगर निराशा की स्थिति चली आ रही थी तो वो स्थिति यथावत दिखाई पड़ रही है। सबसे ज़्यादा जरूरी है कि आपका बाकी का जो काम जैसा हो रहा हो ठीक है, अपने आप पर ध्यान दीजिए, अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए, एकाग्र होकर के मन को शांत करने का प्रयत्न करिए। बाकी अपनी जिम्मेदारियों की अनदेखी आपको नहीं करनी है। घर का माहौल, घर का वातावरण तनावपूर्ण हो सकता है, इसका भी आपको ध्यान रखना है। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत थोड़ी ज़्यादा करने के करने के बाद ही आपको सफलता मिलेगी, इसमें दिक्कत है। और फिर से दोहरा देता हूं, स्वास्थ्य में कफ जन्य रोग की प्रबल संभावना है। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज बादामी है और निवेश आप ना करें। वृश्चिक के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके सप्तम में, सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण, परंतु शनिदेव के प्रभाव में है आप। सरसों तेल की कुछ बूंदे रोटी के ऊपर डालकर कुत्ते को दीजिए। भविष्य को लेकर के योजना बनाइए। कार्यक्षेत्र में उच्चाधिकारियों से जरा सचेत रहिएगा और नीचे के जो लोग हैं उनके हित के लिए, उनकी मदद के लिए जो भी आपसे बन पड़े वो जरूर करिएगा। परिवार से जुड़ी कोई अच्छी सूचना मिल सकती है, लेकिन हाँ, माता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता रहेगी। किसी रिश्तेदार इत्यादि के यहाँ जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। धन संबंधी मामलों में किसी से डील है, कोई बातचीत करनी है तो उसके लिए दिन ठीक है, कर सकते हैं। भले आज पैसा आपको न मिले, लेकिन आज किया हुआ बातचीत आपके लिए प्रभावशाली सिद्ध होगा। बाकी एक और बात आपको ध्यान में रखना है कि संतान पक्ष को लेकर के थोड़ी चिंता रहने वाली है। संतान की कोई ऐसी बात आपको पता लग सकती है जो आपको परेशानी में डाल दे। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार में उधार दिया हुआ पैसा वापस मिल सकता है, उसके लिए और ज़्यादा आपको प्रयत्न करना होगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखना होगा। जीवन साथी के जोड़ों के दर्द से उनको काफ़ी परेशानी होने वाली है। और एक और बात ध्यान रखिए, जल्दबाजी कहीं मत करिए। जल्दबाजी के चलते आपको हर जगह नुकसान होगा। वाहन चलाते समय भी बहुत सावधानी बरतिएगा। और प्रेमियों की बात करूँ तो ठीक है दिन, प्रेम के क्षेत्र के लिए बढ़िया कहा जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में परेशानी है, माता के स्वास्थ्य का भी ख्याल रखिए, जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी ख्याल आपको रखना होगा। लकी अंक आठ, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है और निवेश आप ना करें। धनु के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके षष्ठ में, सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण, देवगुरु के प्रभाव में है आप। प्रातःकाल अपने भोजन के प्लेट के नीचे, थाली के नीचे अनामिका से जल से एक त्रिकोण का निर्माण करके उसी पर थाली रख लीजिएगा और फिर भोजन करिएगा। इससे आपको फायदा मिलेगा, आत्मविश्वास में आपके वृद्धि होगी। आर्थिक दृष्टिकोण से भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा, अनुकूल कहूंगा। और किसी पुराने दोस्त से मुलाकात इत्यादि करनी है तो कर सकते हैं। कुल मिलाकर के दिन ठीक है आपके लिए। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। कोई लाभदायक प्रस्ताव भी आज आपको मिलने वाला है। योजनाएं आपकी पूरी तरह से सफल होते दिखाई पड़ रही हैं। तो ही किसी बुद्धिमान व्यक्ति से या समझदार व्यक्ति से आज आपको सही देखा जाए तो मशवरा मिलने वाला है। घर से संबंधित, अचल संपत्ति से संबंधित कोई कार्य करने वाले हैं तो वो कार्य बनने वाला है।
किसी बड़ी मुसीबत या परेशानी से जूझ रहे थे तो उससे भी आपको राहत मिलेगी। बाकी जीवन साथी के साथ तालमेल मधुर होने वाला है, क्रोध मत करिएगा। परिवार के मध्य यदि किसी बात को लेकर के विवाद है तो विवाद भी शांत हो जाएगा। हालांकि सब कुछ अपने आप खुद ही सुलझने वाला है। दाम्पत्य जीवन में भी सुधार दिखाई पड़ रहा है। अगर पति पत्नी के बीच गलतफहमी की स्थिति थी तो परेशानी दूर होगी। विद्यार्थियों के लिए समय सकारात्मक दिखाई पड़ रहा है, सावधान होकर के और मेहनत करिए। स्वास्थ्य में कमर दर्द की शिकायत है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज पीला है और निवेश आप करें। मकर के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके पंचम में, सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण और बुध के प्रभाव में है आप, ठीक है। कोई भी सुगंधित तेल लेकर के स्नान से पूर्व आप मध्यमा उंगली से क्या करना है, नाभि से लेकर के हृदय माथे तक लगा लेना है, ऐसे एक लकीर खींच लेनी है और इसके पश्चात जाकर के स्नान करना है, सारे काम बनेंगे। बाकी दिन अच्छा है, कोई मीटिंग है, कोई मुलाकात इत्यादि करनी है तो और अच्छा रहने वाला है। मीठा बोलिए, सबसे अच्छा बोलिए, ऐसा बोलिए कि लोग आज आपके वशीभूत हो जाएं। धन की चिंता करने की आवश्यकता नहीं, कोई काम आपका रुकता नहीं दिखाई पड़ रहा है और किसी भी तरह की कोई चिंता है वो चिंता दिमाग से निकालते हुए बस आगे बढ़ते चले जाइए। दिन सहज और सरल है, आपके पक्ष में है। जो भी परेशानियां कठिनाइयां आएंगी सब दूर होंगी। कार्यक्षेत्र में भी देखें तो किसी भी तरह के विवाद या परेशानी से जूझ रहे थे सब खत्म होने वाला है। व्यापारियों को व्यापार में सफलता मिलेगी, लाभ होगा। किसी तरह के कानूनी अड़चन से में फंसे हुए थे, जूझ रहे थे, उसमें भी आपको राहत मिलेगी। यानी कुल मिलाकर के दिन बहुत अच्छा है। बिना सोचे समझे बोलने से बचिए, जल्दबाजी में किसी नतीजे पर मत पहुंचिए, इससे आपको दिक्कत आएगी। संतान पक्ष को लेकर के थोड़ी चिंता होने वाली, हालांकि आज ध्यान रखिएगा किसी के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग नहीं करना है। जीवन साथी से सम्मान और प्यार मिलेगा, रिश्तों में गहराई आएगी। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज का दिन बहुत बढ़िया है। और स्वास्थ्य के मामले में कोई परेशानी तो नहीं, भागदौड़ के चलते थोड़ी थकान की स्थिति आपको महसूस होने वाली है। लकी अंक पांच और लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। निवेश आप अवश्य करिए। कुंभ के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके चतुर्थ में है, सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण, स्वयं आप चंद्रमा के प्रभाव में है। पान के पत्ते पर थोड़ा सा पक्का चावल लेकर के उस पर दो बूंद घी का डाल करके घर की छत पर रख दीजिएगा, आपके काम बनने लगेंगे। माता के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा और घर से बाहर जाने से पूर्व माता को प्रणाम करके ही जाइएगा, धन लाभ की स्थिति बनेगी। जहां भी रहेगा खुद को शांत रखने का, विनम्र रखने का प्रयत्न करिएगा। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए दिन अनुकूल होगा। नौकरी में पदोन्नति की बात बन रही थी तो वो बनेगी। बाकी सपोर्ट आपको मिलेगा। पूर्व से चला रहा कोई विवाद या परेशानी, कोई उलझन, वो सुलझेगी। रोजमर्रा के सभी काम आपके बनने वाले हैं और जो भी जीवन में रुकावटें परेशानियां थी वो खत्म होंगी। संतान पक्ष से आपको कोई खुशखबरी मिलेगी। कुल मिलाकर के दिन बढ़िया है। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। बाकी सावधानी के साथ आप अपने सभी कार्य करते चले जाइए। लापरवाही से जितना हो सके बच करके रखिए, रखिए अपने आप को, बच करके ही रहना चाहिए आपको। दिन अच्छा है। वाहन चलाते समय सावधानी बरतिएगा। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। और बाकी फिर से वही दोहरा दूं कि विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को अच्छा कहा जाएगा, सफलता आपको मिलने वाली है।
स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं, माता के स्वास्थ्य का आपको ख्याल रखना होगा। लकी अंक आपके लिए आज एक है और लकी कलर आपके लिए आज सफेद। निवेश आप करें। तो वहीं मीन के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज तीसरे में होना, सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण सूर्य के ही प्रभाव में ही है, हमें है। आप भुवन भास्कर वर्ग प्रदान करिए, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करिए, पिता का सम्मान करिए, लाल चंदन का टीका अपने माथे पर लगाइए, दिन बहुत अच्छा है, आगे बढ़िए। जो भी काम आप करेंगे प्रसन्नता उसमें मिलेगी, संतुष्टि महसूस होगी। आंख बंद करके बस भरोसा मत करिएगा, आज पुरुषार्थ पर केवल भरोसा करना है। जितना हो सके सकारात्मक सोच के साथ बस आगे बढ़ते चले जाइए, मन में नकारात्मक विचार आने ही मत दीजिए। आमदनी में वृद्धि होगी। व्यापारियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। हर कार्यस्थल पर अगर आप हैं, नौकरी पेशा है तो सहयोग मिलेगा। जो भी फैसला आप लेते हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी और एक के बाद एक आपके सारे काम निपटने वाले हैं। गोचर कुंडली की स्थिति हर तरह से आपके पक्ष में है, जो कि आपको मानसिक रूप से सीधा सहयोग करने वाला है। प्यार, परिवार, व्यापार, जहां भी आप रहेंगे हर जगह स्थिति अच्छी है। बाकी किसी बात को लेकर के मन में संशय है, कंफ्यूजन है, तो जो भी आपके शुभचिंतक हैं उनसे बातचीत करके और तब कोई फैसला लीजिए। आक्रामक मत होइए, क्रोध मत करिए। जीवन साथी के साथ अच्छा समय बीतने वाला है। जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने की सोच रहे हैं तो जा सकते हैं। विद्यार्थियों को तो सफलता मिलेगी ही, आलस्य से आज आपको बच करके रहना है। लकी अंक आपके लिए आज पांच है और लकी कलर आपके लिए आज केसरिया। निवेश अवश्य करिए। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।